Hello everyone, welcome to ENGINEER'S POINT। आज हम पढ़ेंगे lines of flow यानी प्रवाह रेखाएँ। समझिएगा क्या पढ़ेंगे हम, प्रवाह रेखाएँ यानी lines of, lines of flow. ठीक है, पिछले क्लास में हम बहुत ही डिटेल में समझे थे टाइप Of Fluid Flow, यानी, यानी Fluid Flow यानी द्रव, देखिए फ्लूइड द्रव प्रवाह के प्रकार, जिसमें हम बहुत अच्छे से कवर किए थे। सारी चीज़ों को आप पता होगा, laminar, turbulent, rotational, irrotational, compressible, incompressible, steady, unsteady, uniform, non uniform. यदि माइंड में आपको स्ट्राइक कर दिया ना नाम लेते हुए, यानी आप सही रास्ते पे जा रहे हैं। चलिएगा, आज का लेक्चर छोटा होने वाला है क्योंकि रेखा, रेखा क्या है, दो चार रेखाएँ हैं, अभी पढ़ के ख़त्म कर देंगे। ठीक है, सबसे पहले होता है आपका पाथ लाइन। क्या होता है भाई, पाथ लाइन यानी पथ रेखा, पाथ लाइन। अब पाथ लाइन क्या है, कुछ नहीं है, मान ले रहे हैं क्या है, ये है आपका पाइप है, ये क्या है भाई, पाइप है। अब पाइप में ना किस कोई कण है, कोई कण मान लीजिए यहाँ से लेके यहाँ तक जा रहा है। अब ये जिस रास्ते से जा रहा है ना, यानी प्रवाह के दौरान द्रव का एक कण जिस रास्ते से गुजर रहा है उसी रास्ते को क्या कहेंगे, पाथ लाइन। बस हो गया, बहुत आसान है भाई। अब कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है। पानी बह रहा है उसमें कुछ डाल दीजिए, अब वो जैसे जैसे जाएगा वही हो गया आपका पाथ लाइन। ठीक है, आसान है। दूसरा होता है आपका स्ट्रीम लाइन। स्ट्रीम लाइन, अब देखिए स्ट्रीम लाइन यानी धारा रेखा, धारा रेखा। ठीक है, अब धारा रेखा क्या होता है, अब देखिए अब हम बार बार पाइप नहीं बनाएँगे। अब क्या है कि कई कई क्या हो गया, कई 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 मतलब कि कई पाथ लाइन को मिला देंगे, यानी कई धारा रेखाओं के, समझिएगा जो ये पाथ लाइन होता है ना वो एवरेज स्पीड प्रदर्शित करता है। यानी कई कणों का जो पाथ, जो स्ट्रीम लाइन होता है, यानी स्ट्रीम मतलब हो गया धारा रेखा। ठीक है, स्ट्रीम मतलब धारा, और धारा जो होगा वो एक, एक कण से धारा नहीं बन सकता, तो जो धारा रेखा होगा वो कई कणों का, देखिए कई कण बनाए थे ना, कई कणों का, ये क्या है आपका स्ट्रीम लाइन। स्ट्रीम लाइन जो धारा रेखा होगा एक कई कणों के एवरेज स्पीड को प्रदर्शित करता है, तथा धारा रेखा के किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पे, उस बिंदु पे उस रेखा के वेग की दिशा को प्रदर्शित करता है। किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्शी रेखा उस बिंदु पे उस रेखा के दिशा को प्रदर्शित करता, करता है। ठीक है, ये क्या है आपका स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा। ठीक है, स्पर्श रेखा, बात को समझ रहे हैं ना, ये क्या है स्पर्श रेखा। जैसे देखिए हम जा रहे हैं, हम जा रहे हैं, ऐसा जा रहे हैं, हम जा रहे हैं, तो ये पाथ लाइन हो गया। अब स्ट्रीम लाइन क्या हो गया कि मेरे जैसे कई लोग हैं एक ही साथ जा रहे हैं, तो उनका जब एवरेज निकालेंगे ना, एवरेज स्पीड निकालेंगे, तो उसे कहेंगे क्या, उसे कहेंगे स्ट्रीम लाइन। स्ट्रीम मतलब कई मिल गए, मेरे जैसे कई लोग हैं। लेकिन जब हम इस, इस स्ट्रीम में क्या है कि हम ऐसा जा रहे हैं तो किसी बिंदु पे आप जो धारा रेखा है ना, स्ट्रीम लाइन के किसी बिंदु पे यदि आप स्पर्श रेखा खींचते हैं तो उस बिंदु पे, जैसे मेरा अभी हम किधर हैं, अभी मेरे, मेरे पास स्पर्श रेखा खींचेंगे तो हम इस दिशा में प्रदर्शित करेंगे। तो बस धारा रेखा में यही अंतर है। कई होता है, कई एवरेज होता है, कई कणों का एवरेज गति होता है। और एक इसका क्वालिटी होता है कि ये इमेजिनरी होता है, है ना। एक क्या होता है, इमेजिनरी लाइन होता है, यानी काल्पनिक होता है। एक्चुअल में ऐसा नहीं होगा, कई कणों का मिला करके एक्चुअल में कोई रेखा बनेगा ही नहीं। भाई रेखा तो एक कण के थ्रू बनेगा ना, एक कण के, अब कई कण के थ्रू मिला कर कोई रेखा नहीं बनने वाला है, वो तो कई कणों के अलग अलग पाथ लाइन बन जाएंगे। तो ये एक काल्पनिक होता है, ठीक है, एक्चुअल में ऐसा नहीं होता। तो क्या होगा कि स्पर्श रेखा क्या होता है, हाँ स्ट्रीम लाइन एवरेज स्पीड होता है तथा यानी यह कई कणों का औसत गति होता है तथा यह एक काल्पनिक रेखा होता है। स्ट्रीम लाइन के किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर स्ट्रीम लाइन के गति के दिशा को प्रदर्शित करती है। अब इन दोनों के बीच में ना कुछ अंतर होते हैं, वो अंतर आपको पता चल गया। जैसे एक तरफ लिख दें हम पाथ लाइन, एग्जाम में आता है आपका, एक तरफ लिख दें हम स्ट्रीम लाइन, कौन सा लाइन भाई, एक तरफ लिख दिया हम पाथ लाइन, दूसरे तरफ लिख दिया स्ट्रीम लाइन। अंतर क्या है कि पहला अंतर है कि पाथ लाइन में ना एक्चुअल में होता है, वास्तविक होता है, एक्चुअल में ऐसा होता है, जबकि स्ट्रीम लाइन क्या होता है, इमेजिनरी होता है। हम बोले हैं ना, अभी आप इस बात को जानते हैं। दूसरा लाइन होता है कि ये सिंगल होता है, वाह सिंगल से आप लोग परिचय होंगे। ए सिंगल पार्टिकल यानी एक कण को प्रदर्शित करता है, यह एक कण के रास्ते को यानी पथ को प्रदर्शित करता है। नोट्स में अच्छा मिलेगा, हम बोल रहे हैं ये सिंगल पार्टिकल के पाथ को प्रदर्शित करता है। तो इसमें क्या होगा, इसमें स्ट्रीम लाइन क्या होगा, ये क्या होता है कि ये है ना मेन यानी कई कई पार्टिकल के क्या करता है, एक कई पार्टिकल के एवरेज स्पीड को प्रदर्शित करता है। यह कई पार्टिकल के एवरेज स्पीड को प्रदर्शित करता है, ठीक है, हाँ भाई ठीक है। तीसरा क्या होता है, जो सबसे इम्पोर्टेंट तीसरा है कि जो पाथ लाइन होता है ना, आपस में काट सकते हैं, ये बहुत इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है। और ये स्ट्रीम लाइन आपस में काट नहीं सकते। अब इसको समझाना पड़ेगा, स्ट्रीम लाइन आपस में काट नहीं सकते, कहने का मतलब क्या होगा, देखिए ये जा रहा है आपका पाथ लाइन, ये जा रहा है आपका पाथ लाइन, तो भाई देखिए ये एक कण ऐसा गया, दूसरा कण ऐसा गया, जा रहा तो जाने दीजिए, उससे क्या मतलब है। कई कण ऐसा थोड़ी है कि एक ही सीधे लाइन में जाते हैं, कई कण कई तरह से कई लाइन में जाते हैं, ठीक है। अब स्ट्रीम लाइन क्या है, देखिए स्ट्रीम लाइन क्यों नहीं काट सकता भाई। अब स्ट्रीम लाइन जो है देखिएगा, ए स्ट्रीम लाइन मतलब एक देखिएगा बना तो एक ही रहे हैं, लेकिन आपको समझना है कई कणों का है। स्ट्रीम लाइन एक ऐसा जा रहा था और एक स्ट्रीम स्ट्रीम लाइन ऐसा गया, तो स्ट्रीम लाइन हम कहते हैं कि जहाँ कट कर रहा है, जहाँ कट कर रहा है, बताइए वहाँ का, वहाँ की वहाँ की दिशा क्या है? तो आप कहेंगे सर वहाँ की दिशा इस पर भी स्पर्श रेखा खींच सकते हैं, इस पर भी स्पर्श रेखा खींच सकते हैं। बताइए किसी एक ही, एक ही बिंदु पे दो दिशाएँ अलग-अलग नहीं हो सकती है ना। तो इसीलिए क्या होता है कि स्ट्रीम लाइन कभी भी आपस में नहीं काट सकती, जबकि पाथ लाइन आपस में काट सकती है। ठीक है, तो हो गया इतना ये। इसके किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा एक कण की गति की दिशा प्रदर्शित करेगी। इसके किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा कई कणों के औसत गति की दिशा को प्रदर्शित करती है। ठीक, सिंपल है, हो गया आपका अंतर। ठीक है, अगला क्या पढ़ना हमको, स्ट्रीम लाइन ट्यूब, धारा रेखीय नली। हाँ, क्या होता है तीसरा होता है आपका stream line tube, stream line tube यानी धारा रेखीय नली। धारा कहीं नहीं दिख रहा है, धारा रेखीय नली क्या हो जाएगा आपका, धारा रेखीय नली। अब धारा रेखीय नली कुछ नहीं है, कई स्ट्रीम लाइन को मिलाने पर, समझिएगा, कई स्ट्रीम लाइन को मिलाने पर एक नली के आकार का स्ट्रक्चर तैयार होगा। इसे क्या कहेंगे हम लोग, इसे क्या कहेंगे, कई, कई स्ट्रीम लाइन को तैयार करने पर एक नली के समान आपका स्ट्रक्चर तैयार होगा, इसे कहेंगे हम लोग स्ट्रीम लाइन ट्यूब। इसे क्या कहेंगे, स्ट्रीम लाइन ट्यूब, यानी धारा रेखी नली। कई धारा रेखाओं को मिला के नली के आकार का तैयार कर दीजिए, संरचना क्या हो गया आपका, धारा रेखी नली। अगला आता है आपका स्ट्रीक लाइन, स्ट्रीक लाइन यानी तंतु रेखा, तंतु रेखा। ठीक है, क्या हो जाएगा आपका, तंतु रेखा। अब तंतु रेखा कुछ नहीं है, इनका नहीं मिलेगा। ठीक है, अब देखिए तंतु रेखा सबसे आसान है, है ना। देखिएगा जैसे आप देखेंगे चिमनी, क्या देखेंगे चिमनी। अब चिमनी क्या है, देखिए ऐसा धुआँ निकलेगा बाहर, है ना, ऐसे तो चिमनी रहता है, तो धुआँ निकला तो कहाँ दिखेगा बताइए, धुआँ निकला तो अंदर थोड़ी दिखेगा, अंदर धुआँ जाएगा तो आपको दिखेगा थोड़ी चिमनी का, यहीं से दिखेगा आपको, यहीं से, यहीं से धुआँ निकला। आप लोग बाइक उड़ाते हैं, मतलब चलाते हैं, बाइक चलाते हैं, मान लेते हैं बाइक हो गया, ऐ जैसा ही बन गया, है ना। तो देखिए हम बाइक का क्या बना रहे हैं, साइलेंसर बना रहे हैं। देखिए ऐसे तो साइलेंसर आता है ना, जिसमें से धुआं उड़ता है। अब साइलेंसर में धुआं अंदर थोड़ी, अंदर जाता है तो थोड़ी दिखता है आपको, कहाँ से दिखता है, यही, यही। तो इस वाले लाइन को और इस वाले लाइन को, इसे क्या कहते हैं हम लोग, स्ट्रीक लाइन, यानी किसी समय अंतराल पे द्रव कणों, स्ट्रीक लाइन क्या होता है कि किसी निश्चित समय अंतराल पे द्रव कणों की स्थिति को प्रदर्शित करता है। द्रव कणों के यानी वह लाइन क्या होगा जो द्रव कणों की स्थिति को प्रदर्शित करेगा। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो द्रव रहेगा, गैस भी एक तरह का द्रव ही है जो बह सकता द्रव ही है। चिमनी का हम एग्जाम्पल समझाने के लिए समझिएगा। अब यहाँ से कोई निकलेगा तो अब उस द्रव कण की स्थिति पता है कि नहीं किधर जा रहा है, एक कोई कण की स्थिति आपको पता है, यानी इसी, इसी लाइन पर आकर के आपको कण की स्थिति पता चल रहा है कि वो किस साइड में जा रहा है, कैसा है, कितने जो भी है। यानी किसी समय, यानी स्ट्रीक लाइन वह लाइन होती है जो किसी समय अंतराल पर द्रव कणों की स्थिति को प्रदर्शित करती है। तो यही था, हम बताए थे आज का सेशन बहुत छोटा होने वाला है क्योंकि टाइप्स ऑफ लाइन। अब जो आगे आएगा ना वो आएगा आपका कुछ थियरी आएंगे, जैसे कि कंटिन्यूटी इक्वेशन, सततता समीकरण, बर्नौली इक्वेशन यानी बर्नौली का समीकरण, फिर कुछ एनर्जी आएंगे जैसे कि द्रव एनर्जी, सॉरी Hydraulic एनर्जी आएंगी, जैसे कि pressure energy, kinetic energy, potential energy, दाब ऊर्जा, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा, तीन एनर्जियाँ पढ़ना है। फिर एनर्जी को जोड़ेंगे, घटाएंगे, जो भी करना होगा, यानी तीन चार लेक्चर में आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा, फिर दो तीन लेक्चर में न्यूमेरिकल आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए हम आपको नहीं लगेगा, देखिए आपको, देखिए मेरा पढ़ाने का तरीका ये आपको लगेगा नहीं, लेकिन सिलेबस कब कंप्लीट हो जाएगा आपको पता नहीं चलेगा। तो आप लापरवाही मत किया करिए, यदि अभी भी लापरवाही कर रहे हैं तो लापरवाही को ख़त्म करिए, रेगुलर पढ़िए, नोट्स बनाइए, नहीं नोट्स बनता है तो हमसे एसएमएस करिए, हम आपको नोट्स प्रोवाइड देंगे, लेकिन आप कंटिन्यू कर दीजिए पढ़ाई। सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट चल रही हैं, कोई दिक्कत नहीं। जेईई के एग्जाम में भर भर के इससे क्वेश्चन आते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में सततता समीकरण के साथ। All the best.